जा रहे हैं शिक्षकों के लिए कहा जा सकता है कि एक बहुत बड़ी खबर है। आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट का एक बड़ा फैसला सभी शिक्षकों के पक्ष में कि शिक्षकों को वर्ष 2003 से ट्रेंड का वेतन दे। जी हां, आपको बता दें शिक्षकों को वर्ष 2003 से ट्रेंड का वेतन दे। पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को 2007 में ट्रेनिंग की पूरक परीक्षा पास करने वाले सभी शिक्षकों को पहली अक्टूबर 2003 से ट्रेंड शिक्षक का वेतन देने को कहा है। आपको बता दें कि कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो अगले सप्ताह शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव कोर्ट में हाजिर हो। इन ट्रेंड टीचरों को 6 फरवरी तक वेतनमान दिया जाना है। वह आदेश बुधवार को न्यायाधीश दिनेश कुमार सिंह की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने एक अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। आपको बता दें, कोर्ट को बताया गया कि शिक्षा विभाग केवल बांका के ट्रेंड टीचरों को वेतनमान देने के लिए तैयार है, जबकि अन्य शिक्षकों के बारे में कोई जवाब नहीं दिया है। सुनवाई में कहा गया कि इस मामले पर राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट तक केस हार चुकी है। आपको बता दें, अप्रशिक्षित शिक्षकों ने वर्ष 2003 में पूरक परीक्षा दी थी, इसका रिजल्ट 2007 में निकाला गया, इसलिए इन शिक्षकों को 2007 से ट्रेंड शिक्षक का वेतनमान दिया जा रहा है। जबकि याचिकाकर्ताओं का कहना है कि रिजल्ट लटका कर रखने के लिए शिक्षक नहीं बल्कि सरकार ही जिम्मेदार है। फाइनली इन सभी शिक्षकों को पटना हाईकोर्ट ने वेतनमान देने का आदेश दिया। साथ ही कोर्ट ने इसके साथ ये भी कहा कि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो अगले सप्ताह शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव कोर्ट में हाजिर हो। इन ट्रेंड टीचरों को 6 फरवरी तक वेतनमान दिया जाना है। कहा जा सकता है कि बिहार के सभी शिक्षकों के लिए एक बड़ी अपने वहीं बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों को समान काम समान वेतन को लेकर के बात करें तो आपको बता दें, समान काम समान वेतन पर फैसला कब तक आएगी इसको लेकर के अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आ पाई है कि जज साहब अपना फैसला कब तक सुना सकते हैं। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही।